निफ्ट कांगडा में पढ़ने वाला यूपी का एक यूवक धर्मकोर से लापता हो गया है आपको बता दें कि यूवक पिछले करीब 18 दिन से लापता है यूवक के लापता होने का समाचार मिलने के बाद परिशन मैकलोड गंच पहुँचे और पुलिस्त ने गुमशुत की का मामला दर्श करवाया मैकलोड गंच पुलिस्त ने मामला दर्श कर यूवक की तलाश शुरू करती है निफ्ट कांगडा में पढ़ने वाला यूवक का एक यूवक धर्मकोट से लापता हो गया है अभी तक भागसुनात धर्मकोट और त्रियोंड में तलाश की जा चुकी है प्राप जानकारी के अनुसार यूपी के रुड़की का रहने वाला अब्दुल मनान पुत्र अवरार अहमद कांगडा निफ्ट में फैशन डिजानिंग कर रहा है गुमशुद्गी के बारे में जब जीला कांगडा पुलिस प्रवक्ता डॉक्टर शिव कुमार से बात की गई तो उन्होंने बताए कि 14 अप्रेल को मैकलोड गंच थाना में युवक की गुमशुद्गी की रिपोर्ट तरच की गई है और पुलिस हर पहलू पर गहनता से जाच कर रही है उन्होंने बता है कि पुलिस ने एक टीम का गठल कर तलाश शुरू कर दी है इस चौदा तरीक को हमारे पास जो है मिस्टर अबरार एहमद जो कि रूपकी के रहने वाले हैं उन्होंने कंप्लेंट दज करवाई थी कि उनका बेटा अबदुलमानन जो कि 21 एर्स ओल्ड है और निफ्ट कांगडा में बी एफटी सेकंड यर का स्टूडेंट है वो जो है चार तरीक से जो है गायव है चार तरीक को वो धरम कोर्ट में अपने एक दोस्त के साथ जो है घूमने आया था और उसका अनों में जो है अलग लग दो कमरे लिए और मॉर्निंग में उसके उसके इस पर बर्जिन ऑफ मॉर्निंग में पांच वजे जब उसने देखा तो वो कमरे में नहीं था तो इस पर जो है हम लगोंने मिसिंग एंट्री की है और इस पर सारे अखिक्ट पर काम किया जा रहा है उसकी काल डिटेल जो है वो खंगाली जा रही है और इसके जो दोस्त हैं वहां से पुछताच की जा रही है और इसके अलावा कुछ टीमें बना के जो है उपर धरमकोट के एरिये में और इसके उपर जो टुरिस्ट स्पॉट्स हैं वहां पे जो है टीमें बेजी गई और उसको जो ढूमने का प्रयास किया दे रहा है के चनल के लिए कांगडा से निपी बादल की रिपोर्ट